आज हम लोग pashchatya kavyashastra के अंतर्गत लोंजाइनस के औदात्य की अवधारणा का अध्ययन करेंगे। लोंजाइनस को लोंगिनुस भी कहा जाता है, लोंजाइनस भी कहा जाता है और कई अन्य नामों से भी पुकारा जाता है। बहरहाल हम लोग उसे लोंजाइनस ही कहेंगे और इस औदात्य की अवधारणा को उदात्त सिद्धांत भी कहा जाता है। तो यदि परीक्षा में यह प्रश्न आता है तो आपको इन बिंदुओं के आधार पर आपको अपना उत्तर लिखना है। प्रस्तावना, फिर लोंजाइनस की रचना पेरी इप्सुस, है ना, यूनानी शब्द है यह, क्योंकि लोंजाइनस जो है यूनानी दार्शनिक है, यूनानी विद्वान है। सबसे पहले आपको उत्तर लिखते समय हमेशा प्रस्तावना लिखना होता है। फिर लोंजाइनस की रचना पेरी इप्सुस, ये एक यूनानी नाम है, यूनानी किताब है पेरी इप्सुस। लोंजाइनस से पूर्व काव्य का प्रयोजन, लोंजाइनस से पहले क्या अवधारणा थी काव्य की, कि काव्य के लिखने का क्या उद्देश्य है, और लोंजाइनस की क्या अवधारणा थी, इसको हम देखेंगे। औदात्य का स्वरूप, है ना, औदात्य का स्वरूप किस प्रकार का होता है, किस प्रकार की उसकी प्रकृति होती है, उसकी क्या विशेषताएं होती हैं। औदात्य का आधार, जब हम कहते हैं कि कोई साहित्य या कविता उदात्त है तो उसमें क्या क्या चीजें होनी चाहिए, किस आधार पर हम कहते हैं। और औदात्य के पांच स्रोत, किसी भी कृति को वह कौन सी चीज है जो उसे उदात्तता प्रदान करती है, सब्लिमिटी प्रदान करती है। औदात्य के बाधक तत्व, वो कौन सी चीजें हैं जो किसी कृति को उदात्त होने से रोकती हैं, उसमें बाधा डालती हैं। इसके बाद मूल्यांकन, लोंजाइनस के औदात्य सिद्धांत का हम मूल्यांकन करेंगे कि क्या उसमें कमी है और क्या उसमें अच्छाई है, और अंत में उपसंहार। नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलिए ज़्यादा वक्त न लेते हुए शुरू करते हैं। लोंजाइनस का समय माना जाता है प्रथम शताब्दी या तृतीय शताब्दी है। मतलब इसमें स्पष्ट रूप से कोई ज्ञान नहीं है विद्वानों को कि वे प्रथम शताब्दी में उनका जन्म हुआ था या तृतीय शताब्दी में। तो हम उनके औदात्य की अवधारणा का अध्ययन करेंगे। प्रस्तावना, यूनान के साहित्य चिंतकों की परंपरा में लोंजाइनस का गौरवपूर्ण स्थान है। वे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने काव्य के विषय और काव्य की गरिमा, काव्य के विषय और काव्य की गरिमा का संबंध कवि के व्यक्तित्व से स्थापित करते हुए कवि को महत्व प्रदान किया। इनके पहले जितने भी दार्शनिक हुए थे, अरस्तु, प्लेटो, सुकरात, जो भी, तो वो कवि के व्यक्तित्व को अधिक महत्व नहीं देते थे, लेकिन इन्होंने काव्य के विषय, काव्य का जो सब्जेक्ट होता है और काव्य की गरिमा, इसका संबंध कवि के व्यक्तित्व से स्थापित किया, अर्थात कवि को महत्व प्रदान किया। उनसे पूर्व अरस्तु ने अनुकरण सिद्धांत के द्वारा काव्य की विषय वस्तु को महत्व देते हुए कवि के निजी व्यक्तित्व की उपेक्षा की थी।
आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे, दो तीन वीडियो मैंने इस पर बनाया हुआ है पाश्चात्य काव्य सिद्धांत के ऊपर। तो अरस्तु ने अनुकरण सिद्धांत के द्वारा किसको महत्व दिया था? काव्य की विषय वस्तु को, सब्जेक्ट मैटर को, और कवि के निजी व्यक्तित्व की उपेक्षा की थी। उनका मानना था कि जो विषय वस्तु है वह महत्वपूर्ण है, कवि उतना महत्वपूर्ण नहीं है, कवि का व्यक्तित्व उतना महत्वपूर्ण नहीं है। लोंजाइनस ने अनुकरण सिद्धांत की सर्वथा उपेक्षा करते हुए कवि के व्यक्तित्व और कवि की मौलिक रचना का प्रतिपादन किया। तो लोंजाइनस का जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान हम कह सकते हैं, कवि के व्यक्तित्व को महत्व प्रदान करना और उनकी रचना को मौलिक रचना का महत्व प्रदान करना, न कि किसी का अनुकरण, न कि प्रकृति का अनुकरण या किसी अन्य चीज का अनुकरण, बल्कि स्वयं में एक मौलिक रचना। वस्तुतः जहां प्लेटो घोर आदर्शवादी थे, प्लेटो का जो दृष्टिकोण था वह क्या है? आदर्शवादी था, आइडियलिस्टिक था। अरस्तु वस्तुवादी या यथार्थवादी थे, है ना, ये यथार्थवादी थे या वस्तुवादी थे। और वहां लोंजाइनस स्वच्छंदतावादी आलोचक थे। लोंजाइनस को माना जाता है कि व्यक्तिवादी या फिर स्वच्छंदतावादी आलोचक थे। स्वच्छंदतावादी आलोचक को हम क्या बोलते हैं? रोमांटिक क्रिटिक, है ना। स्वच्छंदतावाद मतलब अंग्रेजी का जो रोमांटिसिज्म है उसको हिंदी में हम कहते हैं स्वच्छंदतावाद। तो लोंजाइनस पहले स्वच्छंदतावादी आलोचक थे दुनिया के। लोंजाइनस कब और कहाँ पैदा हुए यह निश्चित नहीं है। विद्वानों में मतभेद है कि वे कब और कहाँ पैदा हुए थे। कुछ उन्हें कहते हैं कि पहली शताब्दी में यूनान में पैदा हुए थे और कुछ कहते हैं कि वे तीसरी शताब्दी में यूनान में पैदा हुए थे, तो यह निश्चित नहीं है। कुछ उन्हें प्रथम शताब्दी का अप्रसिद्ध लेखक मानते हैं तो कुछ उन्हें तृतीय शताब्दी का सुप्रसिद्ध लेखक मानते हैं। लोंजाइनस के उदात्त चरित्र को देखते हुए उनका समय तृतीय शताब्दी माना जा सकता है। तभी विद्वान इस निश्चय पर पहुंचे हैं कि उन्हें माना जा सकता है कि वे तृतीय शताब्दी में उनका जन्म हुआ था। लोंजाइनस की केवल एक ही रचना उपलब्ध है जिसका नाम है पेरी इप्सुस। इनकी केवल एक ही रचना उपलब्ध है हमारे पास जिसे हम कहते हैं पेरी इप्सुस। पेरी इप्सुस यूनानी नाम है। इसका अंग्रेजी में कुछ किताबों में पेरी हुप्सुस भी मिलता है, लेकिन पेरी इप्सुस ज्यादा प्रसिद्ध है। इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है ऑन द सबलाइम। अंग्रेजी में जब इसका ट्रांसलेशन हुआ यूनानी से तो उसका नाम क्या हो गया? ऑन द सबलाइम, औदात्य पर विचार। यह रचना अनेक शताब्दियों तक अज्ञात एवं अप्रकाशित रही। कई शताब्दियों तक पता नहीं चला, कई सौ साल तक इस किताब का पता नहीं चला। पंद्रह सौ चौवन ईस्वी में इस ग्रंथ के अस्तित्व का पता चला। सोलहवीं शताब्दी में इस ग्रंथ के बारे में पता चला विद्वानों को, और तदनंतर सोलह सौ बावन ईस्वी में, सोलह सौ बावन ईस्वी में इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। तो आज जो हम पढ़ते हैं वह क्या है? अंग्रेजी अनुवाद है ऑन द सबलाइम, और हिंदी में इसे हम कहते हैं लोंजाइनस का उदात्त सिद्धांत या लोंजाइनस के उदात्त की अवधारणा, और अंग्रेजी में हम कहते हैं ऑन द सबलाइम।
पेरी इप्सुस लगभग 60 पृष्ठों की लघुकाय कृति है, बहुत छोटी सी रचना है, केवल 60 पृष्ठ है। इसे पत्र रूप में रोमन मित्र को संबोधित करके लिखा गया है। तो लोंजाइनस ने, उनके रोम में एक मित्र थे, बाद में रोम में आकर बस गए थे, तो रोम के किसी मित्र को संबोधित कर, करते हुए उन्होंने कुछ पत्र लिखे हैं। अध्यायों का आकार बहुत ही असमान है, कुछ अध्याय बहुत छोटे हैं, कुछ अध्याय दो तीन पृष्ठों के हैं, तो कुछ केवल सात आठ पंक्तियों के हैं। सात आठ पंक्तियों के भी अध्याय हैं, कितने छोटे अध्याय हैं। इसमें छोटे बड़े कुल चवालीस अध्याय हैं। पूरी पुस्तक का प्रायः एक तिहाई भाग लुप्त है, एक तिहाई भाग उसका लुप्त हो चुका है किताब का, थोड़ा सा हिस्सा हमारे पास है, दो तिहाई। किंतु समीक्षा शास्त्र का यह बहुत बड़ा सौभाग्य है कि खंडित रूप में ही सही यह महत्वपूर्ण कृति प्रकाश में आई। विद्वानों ने एक स्वर से पेरी इप्सुस और लोंजाइनस दोनों की प्रशंसा की है। देखिए, छोटे, बहुत छोटा सा हिस्सा हमारे पास उपलब्ध है, लेकिन इसके बावजूद भी आधुनिक समीक्षा जगत में पेरी इप्सुस या फिर ऑन द सबलाइम और लोंजाइनस दोनों का ही बहुत महत्वपूर्ण है स्थान है। लोंजाइनस से पूर्व काव्य का प्रयोजन है ना, पर्पस ऑफ पोएट्री, कि काव्य का प्रयोजन या उद्देश्य, कविता लिखने का प्रयोजन क्या है, काव्य का प्रयोजन क्या है। लोंजाइनस से पूर्व जो दार्शनिक थे, जो विद्वान थे, वो क्या समझते थे, उनका क्या विचार था, इस संबंध में देखते हैं। लोंजाइनस से पूर्व काव्य का प्रयोजन पाठक और श्रोता को आनंद प्रदान करना था, शिक्षा देना और विचार उत्पन्न करना था। लोंजाइनस से पहले काव्य लेखन का क्या उद्देश्य था? पाठक और श्रोता को आनंद प्रदान करना, शिक्षा देना और उनके दिमाग में नए नए विचार उत्पन्न करना, आइडिया उत्पन्न करना, चिंतन के लिए प्रेरित करना। यदि होमर, होमर नाम के बहुत महान कवि हुए हैं यूनान में, यदि होमर काव्य की सफलता पाठकों को मोहित करने में मानते थे, होमर नाम के जबी के जो कवि हैं उनका मानना है कि काव्य का उद्देश्य क्या है, पाठकों को मोहित करना, तो अरिस्टोफनिस काव्य का लक्ष्य पाठकों को सुधारना मानते थे, मतलब उनमें नैतिक उत्थान पर जोर देते थे, पाठकों को सुधारना अरिस्टोफनिस काव्य का लक्ष्य मानते थे। लोंजाइनस ने अनुभव किया कि इसमें कुछ कमी है। लोंजाइनस को लगा कि नहीं, काव्य का उद्देश्य यह नहीं है, क्योंकि काव्य में इन तीनों बातों के अलावा अलावा भी बहुत कुछ होता है। अतः उन्हें निर्णायक रूप में यह सिद्धांत प्रस्तुत किया कि काव्य या साहित्य का चरम उद्देश्य चरम उल्लास प्रदान करना है तथा पाठक को भावाभिभूत करना है। तो क्या दो प्रकार का उद्देश्य है लोंजाइनस के अनुसार काव्य का प्रयोजन दो प्रकार का है। पहला है उल्लास प्रदान करना, खुशी प्रदान करना, आनंद प्रदान करना, तथा पाठक को भावाभिभूत करना, मतलब बिल्कुल इमोशनल कर देना, भावाभिभूत कर देना, भावनाओं में बहा कर ले जाना अपने साथ।
आशय यह है कि लोंजाइनस की दृष्टि में भव्य और उच्च कविता वही है जो पाठकों को इतना निमग्न और तन्मय कर दे कि वह अपने को भूल जाए और ऐसी उच्च भावभूमि पर पहुंच जाए कि बुद्धि शून्य हो जाए और वर्णीय विषय वस्तु विद्युत के प्रकाश की तरह आलोकित हो उठे। तो सबलाइम मतलब आप कह सकते हैं उदात्त या फिर सर्वश्रेष्ठ, बेहतरीन। तो लोंजाइनस का कहना है कि सर्वश्रेष्ठ कविता या उदात्त कविता वह होती है जो पाठकों को इतना निमग्न कर देती है, इतना भावुक कर देती है कि वे सब कुछ भूल जाते हैं और वह कविता भावनाओं में भावनाओं में उच्चता तक पहुंचा देती है, बुद्धि शून्य हो जाती है। लोग बुद्धि के दृष्टिकोण से नहीं सोचते, तर्कशास्त्र के दृष्टिकोण से नहीं सोचते, उसमें बुद्धि और दिमाग नहीं लगाते, बल्कि वर्णनीय विषय वस्तु के प्रकाश, वर्णीय विषय वस्तु के प्रकाश की तरह आलोकित हो उठे। मतलब जो विषय वस्तु है, जो काव्य की जो विषय वस्तु है, उसमें इतना निमग्न हो जाए, इतना भावुक हो जाए कि वे सर्वश्रेष्ठ भाव भूमि पर पहुंच चुके और जो वह विषय है काव्य का वह उन्हें आह्लादित कर दे। कई बार आपने देखा होगा कुछ कार्यक्रम होते रहते हैं, धार्मिक आयोजन होते रहते हैं, तो जो लोग वहां पर जो भजन या फिर अन्य धर्मों में जो भी वहां पर गाया जाता है, बजाया जाता है, तो वहां पर उठकर नाचने लगते हैं। वो मतलब अत्यंत भावुक हो जाते हैं, इमोशनल हो जाते हैं, कुछ लोग रोने लगते हैं। तो ऐसा होना चाहिए औदात्य का स्वरूप। अब औदात्य या सबलाइम का स्वरूप क्या होना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए उसमें? पेरीइप्सुस औदात्य ग्रंथ का मूल प्रतिपाद्य विषय औदात्य सिद्धांत है। औदात्य सिद्धांत या फिर उदात्त की अवधारणा है इस ग्रंथ का मूल प्रतिपाद्य विषय, जिसका जिसकी विवेचना की गई है। लोंजाइनस ने उदात्त को परिभाषित करते हुए अनेक बातें कही हैं। पहला है, उच्च कोटि की अभिव्यक्ति और उत्कृष्टता का नाम औदात्य है। मतलब जो अभिव्यक्ति है वह उत्कृष्ट होना चाहिए, उच्च कोटि का होना चाहिए, इसी का नाम औदात्य है। जैसे राम की शक्ति पूजा है, है ना? निराला जी के राम की शक्ति पूजा है, वो बहुत ही उदात्त और उत्कृष्ट अभिव्यक्ति है, जिसमें भगवान राम के उदात्त चरित्र का वर्णन किया गया है और जिसकी भाषा शैली भी बहुत ही सुसंस्कृत और बेहतरीन है। औदात्य का कार्य पाठकों को भावाभिभूत करना है या सम्मोहित करना है, उनको इमोशनल कर देना है, है ना। जो पाठक हैं, जो श्रोता हैं, उनको क्या है, बिल्कुल भावुक कर देना है, सम्मोहित कर देना है, सम्मोहन की स्थिति में पहुंच जाना चाहिए उनको। यह औदात्य का कार्य है। इसके बाद तीसरा है, औदात्य अपनी प्रबल शक्ति के कारण सभी पाठकों को अनायास ही बहा ले जाता है। मतलब जब हम कविता को पढ़ते या सुनते समय पूरी तरह से भावनाओं में बह जाते हैं, उसमें निमग्न हो जाते हैं, यह औदात्य का उद्देश्य है, उसकी प्रबल शक्ति है। यदि किसी रचना में उदात्त विचार हो तो वह विद्युत की भांति चमककर समूची विषय वस्तु को प्रकाशित कर देता है, है ना। किसी रचना में जिसमें उदात्त विचार हो क्या होता है, उसका जो विषय वस्तु हमको बहुत ज्यादा सम्मोहित कर देता है और अचानक से हमारा जीवन, हमारा मन आलोकित हो जाता है, प्रकाशित हो जाता है।
उपर्युक्त कथनों पर विश्ले-, कथनों का विश्लेषण करने पर यह विदित होता है कि औदात्य शैली का कोई विशेष गुण है। जो शैली होती है काव्य लेखन की, उसका विशेष गुण है। उसमें बुद्धि तत्व की प्रधानता ना होकर भाव तत्व की प्रधानता है, तभी वह पाठकों को भावाभिभूत कर सकता है। जैसे हम कोई फिल्म देखते हैं, मूवी देखते हैं, देखते समय बहुत सारी चीजें जो आम जिंदगी में क्या है, हमको, हमको पता है कि यह संभव नहीं है ऐसा होना, लेकिन फिर भी फिल्म देखते समय हम उसमें इतना डूब जाते हैं कि वह हमें सत्य प्रतीत होने लगता है और उसके साथ हम पूरी तरह से जुड़ जाते हैं। वैसे ही जो औदात्य क्या है, शैली का विशेष गुण है, तो इसमें हम तर्क या बुद्धि नहीं लगाते हैं। कविता में, जिस कविता में उदात्त तत्व होता है उसको पढ़ते या सुनते समय हमारी बुद्धि काम नहीं करती, भाव तत्व की प्रधानता होती है, उसमें हम तर्क नहीं लगाते, बुद्धि नहीं लगाते कि नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, बल्कि भाव तत्व की प्रधानता होती है, तभी वह पाठकों को भावाभिभूत कर सकता है। साथ ही वह अत्यंत प्रभावशाली है और उसके अलौकिक आलोक से विषय वस्तु चमक उठता है। साथ ही वह बहुत ही प्रभावी होता है और उसके जो अलौकिक आलेख, आलोक, आलोक मतलब प्रकाश होता है, उसके जो सब्जेक्ट मैटर होता है, जो सब्जेक्ट होता है वह चमक हो जा, चमक जाता है, प्रकाशित हो जाता है, मतलब बहुत ही बेहतरीन बन जाता है। इस प्रकार लोंजाइनस ने औदात्य को व्यापक अर्थ प्रदान किया। भाव पक्ष से लेकर कला पक्ष तक औदात्य की सत्ता है। मतलब औदात्य केवल कला पक्ष या शैली पक्ष का गुण नहीं है, है ना। भाव पक्ष खाली भावनाओं से संबंधित नहीं है, बल्कि उसके लेखन की जो कला है उससे भी संबंधित है। यह केवल कला का ही नहीं, कलाकार या कवि का भी गुण है। मतलब औदात्य सिर्फ रचना का गुण नहीं है, किसी कला का गुण नहीं है, बल्कि कलाकार या कवि के व्यक्तित्व में भी उदात्तता होनी चाहिए। जब कवि के व्यक्तित्व में औदात्य होता है तो वह उत्कृष्ट विचार, भाव, विषय और शैली को अपनाता है। मतलब कोई भी कवि किसी उदात्त रचना की तभी, किसी उदात्त रचना को तभी निर्मित कर सकता है, किसी उदात्त कृति की रचना तभी कर सकता है जब उसका स्वयं का व्यक्तित्व भी विराट हो, <clears throat> जब उसका स्वयं का व्यक्तित्व भी उदात्त हो, तभी उसके मन में उत्कृष्ट विचार या भाव जागृत होते हैं। उसके मन में वह विषय आता है जिस पर वह अपनी कविता को लिखता है और उसी प्रकार की वह उदात्त शैली को भी अपनाता है। कुछ उदाहरण देखते हैं। यही औदात्य सुसमन्वित रूप में प्रकट होकर पाठक की आत्मा को झंकृत कर देता है, जिसे आनंद कहते हैं। जैसे कामायनी है या फिर राम की शक्ति पूजा है, कुछ इसी तरह की रचनाएं हैं। अब औदात्य का आधार क्या होता है? अच्छा, औदात्य में क्या होता है? एक हार्मनी होना चाहिए, एक सामंजस्य होना चाहिए। भाव में, विचार में, शैली में, अलंकार में, इन सभी चीजों में क्या होना चाहिए? एक सामंजस्य होना चाहिए, है ना, हार्मनी होनी चाहिए, तभी वह सुसमन्वित रूप में प्रकट होकर पाठक की आत्मा को झंकृत कर देता है, जिसे आनंद कहते हैं।
औदात्य का आधार, औदात्य के लिए क्या क्या चीजें जरूरी है देखते हैं। औदात्य के स्वरूप निर्धारण के बाद लोंजाइनस दूसरा प्रश्न उठाते हैं कि औदात्य का आधार क्या है, पृष्ठभूमि क्या है, बेस क्या है। वह कवि की जन्मजात प्रतिभा पर आधारित है या अभ्यास जन्म प्रतिभा प्रतिभा पर। मतलब जो औदात्य है, क्या वह कवि की जन्मजात प्रतिभा है जो उसे जन्म से मिली हुई है, या फिर उसे उसने अभ्यास के द्वारा, अभ्यास जन्य प्रतिभा के द्वारा उसको अर्जित किया है। वह सहज है या उत्पाद उत्पादन, मतलब वह बहुत ही सहजता से उदात्तता को प्राप्त करता है या फिर उसको अपने अंदर उत्पन्न करता है। इन प्रश्नों पर विचार करते हुए लोंजाइनस ने मध्य मार्ग का अनुसरण किया। उनके विचार से औदात्य कवि की जन्मजात प्रतिभा और अभ्यास जन्म प्रतिभा दोनों पर आधारित है। तो औदात्य को किस आधार पर उन्होंने औदात्य की व्याख्या की है कि जो औदात्य होता है, है ना, उदात्तता जो होती है वह क्या है, कवि में जन्मजात प्रतिभा के कारण भी होता है और अभ्यास जन्म प्रतिभा दोनों के मेल से बनता है। मतलब यदि किसी व्यक्ति में जन्मजात प्रतिभा तो है, लेकिन यदि वह अभ्यास नहीं करता तो वह उदात्तता को प्राप्त नहीं कर सकता है। तो यह आप ध्यान में रखें। तो जन्मजात प्रतिभा और अभ्यास जन्य प्रतिभा दोनों ही उदात्तता के अनिवार्य तत्व हैं, औदात्य के आधार हैं। जन्मजात प्रतिभा तो होनी चाहिए, साथ ही कवि को अभ्यास भी करना पड़ता है। जैसे मूल भावों पर बुद्धि का नियंत्रण आवश्यक है, वैसे ही जन्मजात प्रतिभा पर अभ्यास जन्य प्रतिभा का अंकुश अपेक्षित है। जैसे हमारे दिमाग में, हमारे मन में जो भावनाएं उठती हैं, उस पर हमारे बुद्धि का नियंत्रण रहता है। हर समय हम भावुक होकर काम नहीं करते, वहां पर अपना दिमाग भी लगाते हैं, अपना बुद्धि भी लगाते हैं। वैसे ही क्या है, कवि में जन्मजात प्रतिभा तो होनी चाहिए, लेकिन उसको अभ्यास भी करना पड़ता है। यदि कोई व्यक्ति बहुत प्रतिभाशाली है लेकिन वह अभ्यास नहीं करता, जैसे कोई बच्चा है बहुत ही होशियार है, पढ़ाई में तेज, लेकिन वह पढ़ता नहीं है, पढ़कर जल्दी तो याद कर लेता है, उसमें प्रतिभा है, मेमोरी अच्छी है उसकी, लेकिन यदि वो अपने कंटेंट को पढ़ता नहीं, सिलेबस को नहीं पढ़ता, पाठ्यक्रम को नहीं पढ़ता, तो क्या है, उसकी प्रतिभा बेकार हो जाती है। तो ऐसे ही इसमें भी है। यदि उस पर ज्ञान या अभ्यास का अंकुश न रहे तो वह अनर्थकारी सिद्ध हो सकता है। मतलब यदि कोई व्यक्ति प्रतिभाशाली है लेकिन उसमें ज्ञान और अभ्यास का अंकुश नहीं है, या ज्ञान अर्जित नहीं करता है, अभ्यास नहीं करता है, प्रैक्टिस नहीं करता है, तो वह अनर्थकारी सिद्ध हो सकता है। इसलिए औदात्य की उत्पत्ति के लिए सहज प्रतिभा की जितनी अपेक्षा है उतनी ही अभ्यास की भी अपेक्षा है। मतलब कवि में जन्मजात प्रतिभा तो होनी चाहिए, सहज प्रतिभा तो होनी चाहिए, साथ ही उसको बार बार अभ्यास भी करना चाहिए, तभी वह उदात्तता को प्राप्त कर सकता है, औदात्य को प्राप्त कर सकता है।
तात्पर्य यह है कि औदात्य के लिए न केवल कवि की प्रतिभा वरन ज्ञान और श्रम भी आवश्यक है। तो औदात्य की प्राप्ति के लिए कवि में जन्मजात प्रतिभा भी होनी चाहिए और उसको स्वाध्याय के द्वारा ज्ञान भी अर्जित करना चाहिए और उसे परिश्रम भी करना चाहिए, अभ्यास भी करना चाहिए। लोंजाइनस ने यहाँ कवि के समूचे व्यक्तित्व को महत्व दिया है, इसलिए उसे साहित्य में व्यक्तिवादी या स्वच्छंदतावादी दृष्टि का मूल प्रवर्तक कहा जाता है, जिसे हम अंग्रेजी में रोमांटिसिज्म कहते हैं और हिंदी में हम उसे कहते हैं स्वच्छंदतावाद। अंग्रेजी का जो रोमांटिसिज्म है, रोमांटिक आलोचना है, उसे हम हिंदी में कहते हैं स्वच्छंदतावाद। और इसके प्रवर्तक कौन है? लोंजाइनस हैं, इन्हें मूल प्रवर्तक माना जाता है। औदात्य के पांच स्रोत हैं। औदात्य के पांच स्रोत कौन कौन से हैं? लोंजाइनस औदात्य के पांच स्रोत मानते हैं। पहला है उदात्त विचार एवं विषय वस्तु का चयन। उदात्त हमारा जो विचार है, जो आइडिया है, वो भी सबलाइम होना चाहिए और हमारा विषय वस्तु भी उदात्त होना चाहिए। उदात्त भाव, फीलिंग्स में, फीलिंग्स में भी सबलिमिटी होनी चाहिए, भावनाएं भी उदात्त होनी चाहिए। और ये दोनों अंतरंग तत्व हैं। ये जो पहले दो हैं, परीक्षा में इसको स्पष्ट रूप से बताना पड़ेगा कि ये दोनों अंतरंग तत्व हैं, जन्मजात प्रतिभा है। तो ये दोनों जन्म से होते हैं। व्यक्ति में उदात्त विचार और विषय वस्तु का चयन, उदात्त जो भावनाएं होती हैं, लोंजाइनस के हिसाब से ये अंतरंग तत्व हैं और यह जन्मजात प्रतिभा के कारण प्राप्त होते हैं। तो यह उसमें पहले से होते हैं। और बाकी जो तीन बातें हैं, अलंकारों का समुचित प्रयोग, उदात्त या उत्कृष्ट भाषा और गरिमा, गरिमामय रचना विधान, ये जो तीन तत्व हैं ये बहिरंग तत्व हैं, जिसको कोई भी कवि अभ्यास जन्म प्रतिभा के द्वारा, मतलब बार बार अभ्यास करके प्राप्त करता है, इसे हम कलागत प्रतिभा भी कह सकते हैं। तो शुरू के दो हैं वे अंतरंग तत्व हैं और बाकी जो दो हैं बहिरंग तत्व हैं। तो ये आपको परीक्षा में लिखना है। यदि आप बहुत अच्छा नंबर लाना चाहते हैं, बहुत अच्छा अंक लाना चाहते हैं, इन सब चीजों को अपने उत्तर में जरूर समाविष्ट करें। और साथ ही आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर भी जरूर बताएं कि मेरा यह प्रयास आप लोगों को अच्छा कैसा लग रहा है। इन स्रोतों में प्रथम और द्वितीय स्रोत बहुत कुछ जन्मजात प्रतिभा से संबंधित है, जैसे मैं ऊपर बता चुका हूं आपको, और शेष कला से संबंधित है। अर्थात प्रथम दोनों कवि की जन्मजात प्रतिभा की देन है और शेष कवि की अभ्यास जन्म प्रतिभा की। प्रथम दो का संबंध, अंतरंग तत्वों का संबंध कवि की जन्मजात प्रतिभा से है और शेष जो तीन तत्व हैं उनका संबंध बहिरंग तत्व से, अभ्यास जन्म प्रतिभा से है। अब हम इनको बारी बारी से इन पर इनका अध्ययन करेंगे। उदा पहला है उदात्त विचार एवं विषय वस्तु का चयन। औदात्य के पांचों स्रोतों में प्रथम स्थान कवि के उदात्त या उत्कृष्ट विचार है। मतलब जो कवि के जो विचार हैं उदात्त या उत्कृष्ट विचार है, कवि के जो विचार हैं उदात्त होना चाहिए, उत्कृष्ट होना चाहिए। लोंजाइनस ने लिखा है कि उदात्त विचार महान आत्मा की प्रति, प्रतिध्वनि है। यहाँ महान आत्मा का अर्थ है कि व्यक्ति कवि के चरित्र, आचार व्यवहार सभी महान हो। जैसे निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी ने आज अत्यंत महान कवि थे, उनका व्यक्तित्व स्वयं में बहुत ही विराट था, बहुत ही उदात्त व्यक्तित्व था उनका। और उन्होंने राम की जब शक्ति पूजा लिखी तब भगवान राम का जो चरित्र है वह भी बहुत ही उदात्त है। तो उन्होंने भगवान राम के ऊपर लिखा है तो उन्होंने उस विषय वस्तु को उठाया है, है ना, रामचरितमानस से उन्होंने उस प्रसंग को उठाया है। तो यही है, यही है कि यहाँ महान आत्मा का अर्थ है कि व्यक्ति या कवि के चरित्र, आचार व्यवहार सभी महान हो। मतलब कवि अपने आप में भी महान होना होने चाहिए, केवल महान विषय वस्तु से कुछ नहीं होता है। जिस कवि का निजी व्यक्तित्व उत्कृष्ट होगा वह स्वतः ही उदात्त विषयों, महान घटनाओं एवं महापुरुषों के चित्रण में रुचि लेता हुआ उनका चित्रण भी उदात्त रूप से करेगा। महापुरुषों के चित्रण में कवि को उनके साथ एकाकार होना पड़ेगा। जैसे रामधारी सिंह दिनकर जी की कृति है रश्मि रथी, तो कर्ण के चरित्र को उन्होंने उठाया है, है ना। तो ऐसे ही जैसे कामायनी है, कामायनी में भी उन्होंने मनु के चरित्र को उठाया है, तो जयशंकर प्रसाद जी ने। तो इसी प्रकार कवि का व्यक्तित्व यदि स्वयं ही अच्छा होगा, उत्कृष्ट होगा, तो वैसे ही उदात्त विषयों, उदात्त घटनाओं का चयन करेंगे, महान पुरुषों के जीवन का अनुकरण करेंगे और उनका चित्रण करेंगे। महापुरुषों के चित्रण में कवि को उनके साथ एकाकार होना पड़ता है। यदि कोई कवि महापुरुषों का चित्रण कर रहे हैं अपनी कविता में, तो कवि का स्वयं का व्यक्तित्व भी महान होना चाहिए, तभी वह उस महापुरुष के चरित्र के साथ तादाद में स्थापित कर सकते हैं, है ना, मतलब समन्वय स्थापित कर सकते हैं। दूसरा है, अतः उनका चित्रण, अतः उनका चित्रण वही कर सकेगा जिसका चरित्र और आचरण उत्कृष्ट हो। उस कवि का जीवन भर निम्न स्तरीय विचारों से ग्रस्त व्यक्ति उन महापुरुषों का चित्रण नहीं कर सकता। मतलब यदि कवि की सोच ही बेकार है, अच्छी सोच नहीं है, तो वह उन महापुरुषों का चित्रण नहीं कर सकता। ऐसे व्यक्तियों की रचना भी स्तुत्य और अमर नहीं हो सकती। मतलब यदि कवि के स्वयं के विचार उच्च नहीं, उच्च नहीं है, उसका स्वयं का जो व्यक्तित्व है वह भी महान नहीं है, तो उनके द्वारा जो रचना होगी वह कभी महान नहीं हो सकती और अमर नहीं हो सकती। इसका उदाहरण इलियड के रचयिता होमर के व्यक्तित्व और कृतित्व से दिया जा सकता है। मतलब होमर नाम के महान कवि हुए हैं यूनान में, तो इलियड के जो रचयिता कवि थे होमर, वह स्वयं में बहुत महान थे। इसी प्रकार होमर के महान विचार ही उसकी रचना में अभिव्यक्त हुए हैं। होमर के जो विचार थे बहुत ही महान थे, बहुत ही उदात्त थे और वही उनकी रचनाओं में अभिव्यक्त हुए हैं। निराला के महान विचार ही राम की शक्ति पूजा में अभिव्यक्त हुए हैं। मैं आपको बता चुका हूं, निराला की जो राम की शक्ति पूजा है वह एक उदात्त चरित्र का चित्रण है, एक उदात्त विषय का चित्रण है राम की शक्ति पूजा। और यहाँ स्वयं निराला जी का व्यक्तित्व भी अत्यंत उदात्त है, अत्यंत महान है, और इसलिए निराला के महान विचार ही राम की शक्ति पूजा में व्यक्त हुए हैं।
महान आदर्शों का अनुकरण ही विचार की महत्ता को समृद्ध करता है। मतलब यदि आदर्श महान आदर्शों का अनुकरण करता है कवि, तभी क्या है, उसके विचार भी महान होंगे और उसके विचार समृद्ध होंगे। इसलिए लोंजाइनस की दृष्टि में महान कवियों की रचनाओं का अनुसरण करना चाहिए। मतलब हमको अपने जीवन में महान जो कवि हुए हैं उन्हीं की रचनाओं का अनुकरण करना चाहिए, अनुसरण करना चाहिए। कवियों को प्राचीन श्रेष्ठ रचनाओं का ज्ञान आवश्यक है। इसके लिए लोंजाइनस ने कवि की प्रतिभा को और महान कवियों के ग्रंथों का अनुशीलन आवश्यक माना है। जैसे वाल्मीकि रामायण है, वाल्मीकि रामायण किसमें लिखा है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है। उसके बाद उसे तुलसीदास जी ने उसका अनुकरण करते हुए रामचरितमानस हिंदी में लिखा, तमिल में कंब रामायण लिखा गया, है ना, और भी विभिन्न भाषाओं में रामायण लिखा गया। बांग्ला में कृत्तिवास रामायण लिखा गया और कृत्तिवास रामायण के आधार पर ही बांग्ला में जो कृत्तिवास रामायण है, राम की शक्ति पूजा उसी पर आधारित है। यह कभी कभी परीक्षा में पूछा जाता है कि जो राम की शक्ति पूजा है किस कृति पर आधारित है, तो बांग्ला भाषा में रचित कृत्तिवास रामायण पर आधारित है। तो बाद में जितने भी कवि हुए उन्होंने अपनी प्रेरणा कहाँ से ग्रहण करी? महान उससे वाल्मीकि से ग्रहण की, जिन्होंने संस्कृत में रामायण लिखा था। इसीलिए लोंजाइनस का कहना क्या है, लोंजाइनस ने कवि की प्रतिभा और महान ग्रंथों का अनुशीलन आवश्यक माना है। तो क्या है, कवि इतना प्रतिभाशाली होना चाहिए कि वह महान कवियों के ग्रंथों का अध्ययन कर सके और उन्हें समझ सके। दूसरा उदात्त भाव, औदात्य के जो स्रोत है उसमें दूसरा क्या है, उदात्त भाव, है ना, सबलाइम इमोशंस, भावनाएं भी उदात्त होनी चाहिए। पेरिप्सुस के विभिन्न प्रसंगों में लोंजाइनस के कथनों से ज्ञात होता है कि वे भाव की तीव्रता या प्रबलता को आवश्यक मानते हैं। हाँ, मतलब बहुत ही तीव्र भाव होने चाहिए कविता में, या प्रबल भाव उसमें व्यक्त होने चाहिए जो दर्शक, जो श्रोताओं को या पाठकों को अपने में बहा कर ले जाए, उन्हें इमोशनल कर दे, उन्हें भावुक कर दे। भाव की तीव्रता के कारण ही वे होमर के इलियड काव्य को उनके ओडिसी से श्रेष्ठ बताते हैं। इलियड की दो, होमर की दो रचनाएं हैं, इलियड और ओडिसी। लेकिन उनका कहना है, लोंजाइनस का कहना है कि जो उनका इलियड है, इलियड नाम का जो उनका काव्य है वह ओडिसी से श्रेष्ठ है, क्योंकि इलियड में भावों की तीव्रता ज्यादा है। महान विचारों के समान भव्य भावों का भी संबंध महान आत्माओं से होता है। मतलब जो महान कवि होते हैं उनकी केवल विचार ही महान नहीं होते, बल्कि उनकी भावनाएं भी महान होती हैं, भव्य होती हैं। लोंजाइनस भावों के अतिरिक्त से भी बचने की सलाह देते हैं, जिससे भाव अविश्वसनीय या असत्य न हो जाए। भावातिरेक काव्य के आस्वादन में बाधक होता है, लेकिन बहुत ज्यादा भाव भी नहीं होना चाहिए। भावों का अतिरेक मतलब भाव बहुत ही ज्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो वह क्या है, काव्य के आस्वादन में, आस्वादन मतलब काव्य को समझने में, महसूस करने में, है ना, उसका हमको आनंद उठाने में वह बाधक हो जाता है। मतलब भाव अति, हर किसी भी चीज की अति बुरी होती है, तो भाव की भी अति नहीं होना चाहिए, भावना की भी अति नहीं होना चाहिए, भावातिरेक से बचना चाहिए। दूसरी बात यह है कि लोंजाइनस के अनुसार भावों का प्रयोग उचित स्थान पर होना चाहिए।
मतलब ऐसा नहीं कि शुरू से अंत तक कोई कविता बहुत ही भावुक या इमोशनल कविता है, मतलब जहां पर जरूरत है वहीं पर भावों का समुचित प्रयोग किया जाना चाहिए। तीसरी चीज यह है कि लोंजाइनस के अनुसार भावों के दो भेद हैं, भव्य भाव और निम्न भाव। भव्य भाव मतलब उच्च भाव होते हैं और निम्न भाव मतलब छोटे भाव होते हैं, बेकार के भाव होते हैं। दया, शोक, भय आदि भाव उनकी दृष्टि में निम्न या क्षुद्र भाव है। निम्न भाव कौन कौन से हैं? दया, शोक या भाव, या दया, शोक या भय। अतः वे इन भावों से बचने की सलाह देते हैं, मतलब वे निम्न भावों से बचने की सलाह देते हैं। इन निम्न भावों से औदात्य की सृष्टि संभव नहीं है। तो यदि कोई कवि निम्न भावों को अपनी रचनाओं में स्थान देता है, निम्न भावों का चित्रण करता है, तो उसकी कविता उदात्त नहीं कही जा सकती, वह उदात्तता को प्राप्त नहीं कर सकता। वे औदात्य के लिए उल्लास, हर्ष, विस्मय आदि भव्य भावों को आवश्यक मानते हैं। उनके अनुसार भव्य भावों से आत्मा का उत्कर्ष होता है और निम्न भावों से अपकर्ष। मतलब जब हम, जब कोई कवि उच्च भावों का, भव्य भावों का चित्रण करता है तो उससे क्या होता है, आत्मा का उत्कर्ष होता है, आत्मा ऊपर उठती है, उच्चता को प्राप्त करती है। और निम्न भावों से क्या है, पतन को प्राप्त करते हैं हम लोग, मतलब आत्मा। भव्य भाव पाठक की संपूर्ण चेतना को अभिभूत कर सकते हैं, मतलब उसको भावुक कर सकते हैं, इमोशनल कर सकते हैं और उसको सम्मोहित कर सकते हैं। भव्य भाव पाठक की संपूर्ण चेतना को अभिभूत कर सकते हैं। अरस्तु के अनुसार करुणा और भय त्रासदी नाटक के लिए अनिवार्य है, है ना। त्रासदी मतलब ट्रेजेडी। अरस्तु के त्रासदी का सिद्धांत आप मेरे वीडियो में जाकर देख सकते हैं, इन सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अरस्तु के अनुसार करुणा और भय त्रासदी नाटक के लिए अनिवार्य है। ट्रेजेडी जो, ट्रेजेडी जो नाटक होती है उसके लिए क्या जरूरत है? करुणा और भय बहुत ही जरूरी है अरस्तु के हिसाब से। किंतु लोंजाइनस की दृष्टि में ये दोनों निम्न या क्षुद्र भाव हैं और औदात्य के विरोधी हैं। जो करुणा है और जो भय है लोंजाइनस के अनुसार क्या है, निम्न भाव है, क्षुद्र भाव है और ये औदात्य के विरोधी तत्व हैं। अलंकारों का समुचित प्रयोग, यहाँ पे हमारे में अलंकार जो है संप्रदाय है, हमारे हिंदी उसमें रस सिद्धांत वगैरह जो हमारे हैं, भारतीय काव्य सिद्धांत हैं, उसमें अलंकार संप्रदाय भी है एक। तो इन्होंने भी अलंकारों के प्रयोग को समुचित प्रयोग दिया है। जैसे हमारा पाश्चात्य काव्य सिद्धांत समाप्त होगा, मैं भारतीय काव्य सिद्धांत पर भी वीडियोस बनाऊंगा। और यदि आप लोगों की कुछ अपेक्षाएं हैं जिसमें आप लोगों को कठिनाई होती है हिंदी साहित्य में किसी भी स्तर पर, किसी भी परीक्षा के स्तर पर, तो कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो मैं बनाने का प्रयास करूंगा। और आप लोगों ने मेरे पिछले जितने भी वीडियोस हैं उसको आप लोगों ने जो प्यार दिया उसके लिए मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। आगे भी इसी तरह देखते रहिए और इससे मुझे बहुत प्रेरणा और प्रोत्साहन मिलती है। अलंकारों का समुचित प्रयोग, जैसे हमारे भारतीय काव्यशास्त्र में अलंकार संप्रदाय है, वैसा ही लोंजाइनस ने भी अलंकारों के समुचित प्रयोग को औदात्य का एक प्रमुख स्रोत माना है।
कलात्मक साधनों में औदात्य की सृष्टि के लिए अलंकारों का प्रमुख स्थान है। मतलब अलंकार अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, आवश्यक है औदात्य के लिए। इसलिए उन्होंने औदात्य के पांच स्रोतों में भाव के बाद तीसरे स्थान पर अलंकार को ही रखा है। उनके अनुसार अलंकार साध्य नहीं है, साधन है। तो अलंकार का वर्णन करना उनके अनुसार क्या है? अलंकार का वर्णन करना, अलंकारों का प्रयोग करना क्या है? साध्य नहीं है, लक्ष्य नहीं है कि जबरदस्ती हमको अलंकारों का प्रयोग करना है। अलंकारों का प्रयोग लक्ष्य नहीं है, साध्य नहीं है, बल्कि वह एक साधन है जिसके माध्यम से हम औदात्य को प्राप्त करते हैं। औदात्य साध्य है, लक्ष्य क्या है? सबलिमिटी है, सबलाइम को प्राप्त करना है, औदात्य। तो औदात्य हमारा लक्ष्य है। अतः अलंकारों का समुचित प्रयोग आवश्यक है जिससे औदात्य साध्य के प्रभाव को तीव्र कर सके। मतलब अलंकारों के उचित प्रयोग के माध्यम से ही औदात्य को प्राप्त किया जा सकता है। लोंजाइनस एक प्रकार से अलंकारों को काव्य की आत्मा के रूप में मानते हैं, है ना। अलंकार संप्रदाय की तरह यह भी लोंजाइनस अलंकारों को काव्य की आत्मा के रूप में मानते हैं। उनका मत है कि अलंकारों का प्रयोग स्थान, विषय, परिस्थिति और उद्देश्य के अनुसार प्रासंगिक होना चाहिए। जहां जरूरत है वहीं इनका प्रयोग होना चाहिए और अलंकारों का प्रयोग प्रासंगिक रूप से होना चाहिए। अप्रासंगिक और अनावश्यक प्रयोग उन्हें मान्य नहीं था। दूसरी बात क्या है? अलंकार, दूसरी बात यह है कि अलंकारों का प्रयोग इस ढंग से करना चाहिए कि पाठकों को पता ही न चले कि यहाँ अलंकार है। अर्थात काव्य में उनका प्रयोग सहज या स्वाभाविक रूप में करना चाहिए, अन्यथा वे कविता कामिनी का श्रृंगार न करके उसका बोझ बन जाएंगे। यदि हम कविता को किसी महिला के रूप में हम यदि मानकर चलें, किसी स्त्री के रूप में हम यदि कविता को मानकर चलें, तो जो स्त्री का जो श्रृंगार है वह किससे होता है? आभूषणों से होता है, अलंकारों से होता है। ठीक उसी प्रकार कविता कामिनी का श्रृंगार किससे होता है? अलंकारों से होता है। लेकिन अलंकारों का प्रयोग इस तरह सहज और स्वाभाविक ढंग से होना चाहिए कि वह पाठक या श्रोता को पता ना चले कि यहाँ पर अलंकारों का प्रयोग किया गया है। तीसरी बात है कि अलंकारों के अतिशय प्रयोग से कवि को बचना चाहिए। सारांश यह है कि औदात्य के लिए अलंकार अपेक्षित तो हैं, पर स्वाभाविक तथा मर्यादित रूप में हो। अब बहुत ज्यादा अलंकारों का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए, जरूरत से ज्यादा, जहां जरूरत नहीं है वहां पर भी आप अलंकार का प्रयोग कर रहे हैं। तो अलंकारों का प्रयोग अपेक्षित है, जरूरी तो है, लेकिन औदात्य के लिए अलंकारों का प्रयोग आवश्यक है, अपेक्षित भी है, लेकिन अलंकारों का प्रयोग स्वाभाविक रूप से मर्यादित रूप में होना चाहिए और वहीं होना चाहिए जहां उसकी आवश्यकता है। पेरी इप्सुस के चौवालीस अध्यायों में चौदह अध्याय अलंकार पर आधारित हैं। उनके अनुसार प्रमुख अलंकारों में प्रश्न, ये सब अलंकारों के नाम हैं, प्रश्न, विपर्यय, व्यतिक्रम, पुनरावृत्ति, रूप परिवर्तन, उपमा, रूपक इत्यादि अलंकार हैं जिनका प्रयोग उदात्त या औदात्य की प्राप्ति के लिए आवश्यक है।
इन अलंकारों के उदाहरण देकर लोंजाइनस ने यह दिखाना चाहा कि औदात्य की उत्पत्ति में अलंकारों का क्या योगदान है। निष्कर्ष रूप में अलंकार संबंधी उनके सामान्य मंतव्य इस प्रकार हैं। अलंकारों के विषय में उनका क्या मानना है लोंजाइनस का? पहला, अलंकारों का यदि समुचित प्रयोग किया जाता है तो वे औदात्य के प्रभाव में चार चांद लगा देते हैं। उचित रूप से प्रयोग करने पर वे हमारे काव्य को सुंदर बना देते हैं, उदात्तता की प्राप्ति हो जाती है। अलंकार साधन है और औदात्य क्या है? साध्य या लक्ष्य है। जैसे हमको कहीं यहाँ से कहीं अपने शहर से आपको दिल्ली जाना है तो दिल्ली आपका लक्ष्य है, लेकिन जो ट्रेन है या जो फ्लाइट है वह क्या है? आपका साधन है। तो वैसे ही है, अलंकार साधन है, उदात्तता की प्राप्ति के साधन क्या है? अलंकार है, और हमारा लक्ष्य क्या है? औदात्य है, साध्य है। अलंकारों का प्रयोग प्रासंगिक होना चाहिए, अलंकारों का प्रयोग सहज और स्वाभाविक होना चाहिए, अतिशय अलंकारों का प्रयोग उचित नहीं है। बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत ज्यादा संख्या में अलंकारों का प्रयोग नहीं होना चाहिए, तभी उदात्त प्राप्त कर सकते हैं। उदात्त या उत्कृष्ट भाषा, भाषा भी सबलाइम होनी चाहिए, उदात्त होनी चाहिए, सर्वश्रेष्ठ भाषा का प्रयोग हमको करना चाहिए। इसके अंतर्गत लोंजाइनस ने शब्दावली, पद, रूपक, उपमा आदि पर विचार किया है। औदात्य के लिए उपयुक्त प्रभावशाली शब्दों का आवश्यक है। ऐसे ही शब्द पाठकों को आकृष्ट और आनंदित कर सकते हैं। इन्हीं से शैली में गरिमा, रमणीयता, शक्ति आदि गुण आते हैं। आप लोगों ने यदि राम की शक्ति पूजा पढ़ी होगी तो उसमें निराला जी ने संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली का प्रयोग किया है। तो उसके पढ़ते समय हमारे मन में विभिन्न प्रकार की भावनाएं जागृत होती हैं, दुख की भी, उल्लास की भी, एक गरिमा, एक उदात्त भाषा है। तो इससे उन शब्दों के प्रयोग से उसमें एक गरिमा आई है। तो हमको ऐसे ही शब्दों का प्रयोग करना है जो हमको आकृष्ट भी करें, हमको आनंदित भी करें। तो डॉक्टर नगेंद्र ने लिखा है कि सुंदर शब्द ही वास्तव में विचारों को विशेष प्रकार का आलोक प्रदान करते हैं। मतलब आपके विचार महान हैं, उदात्त हैं, या तो ठीक है, लेकिन यदि उन उदात्त विचारों या भावों की अभिव्यक्ति के लिए यदि आप उत्कृष्ट शब्दों का चयन नहीं करते हैं तब वह बेकार हो जाता है। तो जो सुंदर शब्द हैं, शब्द हैं, जो उत्कृष्ट शब्द हैं, वही विभिन्न जो हमारे उदात्त विचार हैं उसको अभिव्यक्त करने में समर्थ हो सकते हैं। काव्य में उदात्त तत्व, इनकी किताब है काव्य में उदात्त तत्व, पृष्ठ संख्या इक्यानवे, डॉक्टर नगेंद्र। शब्दों का चयन प्रकरण एवं प्रसंग के अनुकूल होना चाहिए। मतलब शब्दों का जो चयन चयन है, जो प्रकरण है, किस प्रकार का विषय है, किस प्रकार का मामला है, किस प्रकार की परिस्थिति है उसके हिसाब से, और कैसा प्रसंग है उसके हिसाब से होना चाहिए। यदि प्रकरण हल्का हो, गंभीर ना हो, तो उसके लिए वैसे ही पद काम में लेना चाहिए, और प्रकरण गंभीर हो तो उसके लिए अनुरूप ही पदों का प्रयोग करना चाहिए। मतलब जो प्रसंग है, यदि कोई प्रसंग है, यदि वह हल्का फुल्का है तो हल्के फुल्के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। यदि कोई प्रसंग या प्रकरण गंभीर है, गंभीर विषय वस्तु है, तब हमको उसके लिए उसके अनुरूप पदों का चयन करना चाहिए। पद मतलब होता है जब शब्द को हम किसी वाक्य में प्रयोग करते हैं शब्द का वास्तव में एक संक्षेप में अपना शब्दावली अर्थ तो होता है, शब्दावली के जो शब्दार्थ के हिसाब से या फिर जो शब्दकोश के हिसाब से शब्दों के अपने अर्थ तो होते हैं, लेकिन हम उसकी ज, उसको जरूरत के हिसाब से जब वाक्यों में प्रयोग करते हैं तब वे बन जाते हैं पद, है ना। तो उन पदों का उपयुक्त रूप से प्रयोग करना चाहिए। हर जगह गरिमामय भाषा का प्रयोग उचित नहीं है। मतलब कोई हल्का फुल्का विषय है उसके लिए आपने बहुत ही उत्कृष्ट शब्दों का चयन कर, कर, कर लिया, प्रयोग कर लिया, यह जरूरी नहीं है। डॉक्टर नगेंद्र ने लिखा है कि छोटी छोटी बातों को बड़ी बड़ी और भारी भरकम संज्ञा देना किसी छोटे बालक के मुंह पर पूरे आकार वाला मुखौटा लगा देने के समान है। डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कोई विषय बहुत ही हल्का फुल्का है, गंभीर नहीं है, लेकिन उसको अभिव्यक्त करने के लिए कवि ने बहुत ही भारी भरकम कठिन शब्दों का प्रयोग कर दिया है कि बार बार हमको शब्दकोश देखना पड़ रहा है, तो यह इसका अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा। और इसकी तुलना उन्होंने कैसे की है, जैसे कोई छोटा बालक है उसके मुंह पर बहुत बड़ा मुखौटा लगा देना। जैसे कोई छोटा सा बच्चा है, जब होली आती है तो लोग मुखौटा खरीदते हैं, कोई बच्चा छोटा है उसके लिए बहुत बड़ा मुखौटा लाकर उसके चेहरे पर लगा दिए, है ना, जिससे उसको कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है, बड़ा भी दिखाई दे रहा है, तो ठीक वैसा ही है। ललित मनोहर, ललित मतलब होता है मनोहर या सुंदर। शब्दावली की तुलना में कभी-कभी परिचित या सहज शब्दावली अधिक प्रभावशाली होती है, क्योंकि दैनिक जीवन से शब्द लेने के कारण वह तुरंत पहचान में आ जाते हैं। जानी पहचानी चीज अधिक विश्वसनीय होती है। लोंजाइनस की इस बात का समर्थन वर्ड्सवर्थ ने भी किया है। मतलब ललित या मनोहर या सुंदर शब्दावली का प्रयोग कभी-कभी आवश्यक नहीं होता। उसकी तुलना में हमारे जो दिन प्रतिदिन के बोलचाल की जो भाषा के शब्द हैं, जो हमारी परिचित शब्दावली है, उनका प्रयोग ज्यादा अच्छा होता है। और इससे क्या होता है, प्रचलित शब्द हमको ज्यादा आकर्षित करते हैं और हमको वह बहुत ज्यादा विश्वसनीय भी लगता है, जिन शब्दों का हम प्रयोग रोज करते हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ भी सहज और सरल शब्दों के प्रयोग के हिमायती रहे हैं और इस बात का उन्होंने भी समर्थन किया है। अंग्रेजी के बहुत महान कवि हैं विलियम वर्ड्सवर्थ, है ना, रोमांटिक कवि हैं। पांचवा, गरिमामय रचना विधान। गरिमामय रचना विधान कौन से हैं? तो हिंदी का जो छायावाद है, है ना, छायावाद भी किस पर आधारित है? रोमांटिसिज्म या स्वच्छंदतावाद पर आधारित है, है ना। जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा, ये छायावाद के चार महान स्तंभ हैं। और यह अंग्रेजी का जो रोमांटिसिज्म है, है ना, स्वच्छंदतावाद, उसी पर यह आधारित है। और विलियम वर्ड्सवर्थ भी कॉलरिज हैं, शैली हैं, टेनिसन है, ये सब क्या है, अंग्रेजी के रोमांटिक कवि हैं, विलियम वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज। गरिमामय रचना विधान, pashchatya kavyashastra का आप अध्ययन कर रहे हैं तो आपको इन सब चीजों को भी जानना जरूरी है। गरिमामय रचना विधान क्या होता है? रचना विधान मतलब रचना का कैसे हम उसको, कृति को कैसे हम रचना करते हैं उसकी।
लोंजाइनस ने उदात्त भाषा में शब्दों के चयन पर बल दिया है और गरिमा में रचना विधान में पदों के समुचित विन्यास पर बल दिया है। भाषा कैसी होनी चाहिए? उदात्त भाषा। उदात्त भाषा में उत्कृष्ट शब्दों का चयन किया जाना चाहिए। और गरिमा में रचना विधान में क्या बोला है? पदों के समुचित विन्यास पर बल दिया गया है। मैं बता चुका हूं कि जब शब्दों को हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं या किसी कविता में प्रयोग करते हैं तब वे बन जाते हैं पद। मतलब एक ही शब्द के अनेक अर्थ निकलते हैं, जिसको हम बोलते हैं पर्यायवाची शब्द। उन शब्दों में से हम अपनी जरूरत के हिसाब से जब कोई शब्द को उठा लेते हैं तो वे बन जाते हैं पद। और उन पदों के समुचित विन्यास, उन पदों को जब हम व्यवस्थित तरीके से सामंजस्यपूर्ण ढंग से जमा लेते हैं अपनी कविता में, है ना, तब क्या होता है? तब हमको उदात्तता की प्राप्ति होती है। इसे ही कहा जाता है गरिमामय रचना विधान। मतलब पदों का जब विन्यास है, पदों को सजाना और संवारना अच्छे ढंग से आना चाहिए। शब्द अच्छे से अच्छे हों पर उनका विन्यास या गठन ठीक ना हो तो उनमें सौंदर्य व्यक्त नहीं हो सकता। हम अच्छे अच्छे शब्द तो उठा लिए, लेकिन यदि हमको सही ढंग से जमा नहीं पाते, जैसे आपके पास बहुत सारे फूल हैं, बहुत सारे फूलों को आपने इकट्ठा कर लिया, आप उसका माला बनाना चाह रहे हैं, फूल वही है लेकिन आप उनको व्यवस्थित ढंग से नहीं जमाएंगे तब आपकी माला खूबसूरत नहीं दिखेगी। ठीक उसी प्रकार शब्द बहुत सारे हैं आपके पास, अच्छे अच्छे शब्द हैं, लेकिन उनको आप यदि व्यवस्थित ढंग से नहीं जमा पाएंगे तब उसे सौंदर्य व्यक्त नहीं हो सकता। किंतु गरिमामय रचना विधान में केवल शब्दों के विन्यास, किंतु गरिमामय रचना विधान में केवल शब्दों के विन्यास का ही निरूपण नहीं है। रचना विधान के अंतर्गत उन्होंने समन्वय, सामंजस्य, जो रचना का प्राण तत्व है उसे भी महत्व दिया है। मतलब गरिमामय रचना विधान के अंदर उन्होंने यह बताया है कि शब्दों का जब हम प्रयोग पदों के रूप में करते हैं तब उन पदों को हमको इतने अच्छे तरीके से जमाना भी आना चाहिए। यदि कोई कवि उदात्तता को प्राप्त करना चाह रहा है, उदात्त को प्राप्त करना चाह रहा है, तो उसे पदों का न केवल चयन करना आना चाहिए, अच्छे शब्दों का चयन करना ही न केवल उसे आना चाहिए, बल्कि जब उन शब्दों का प्रयोग वह पदों के रूप में करता है तब उन्हें व्यवस्थित रूप से जमाना भी आना चाहिए। फूल उन फूलों की तरह कि जब विभिन्न प्रकार के बेहतरीन फूलों को लेकर हम जब कोई माला बनाते हैं तब उनको हम एक व्यवस्थित क्रम में सजाते हैं, तभी वह माला खूबसूरत दिखाई देता है। वैसा ही कविता है। औदात्य के चार तत्वों, औदात्य के चार तत्व कौन कौन से हैं? पांच तो हैं, लेकिन चार में यहाँ चारों का वर्णन किया गया है, उसके बारे में बताया गया है। विचार, भाव, अलंकार और भाषा में सामंजस्य या समन्वय होने पर ही औदात्य की सृष्टि संभव है। मतलब कवि के व्यक्तित्व के अतिरिक्त ये जो चार चीजें हैं, विचार भी उदात्त होने चाहिए, भाव भी उदात्त होना चाहिए, अच्छे अलंकारों का समुचित प्रयोग होना चाहिए और भाषा में सामंजस्य या समन्वय भी होना चाहिए, तभी औदात्य की सृष्टि संभव है। सामंजस्य या समन्वय को उन्होंने कहा है हार्मनी।
ये चारों तत्व अलग अलग रहकर सौंदर्यवर्धक नहीं होते, एक दूसरे से जुड़कर ही सौंदर्य की सृष्टि करते हैं। जैसे हम कोई संगीत सुनते हैं तो संगीत के जो अलग अलग वाद्य होते हैं, है ना, उनमें सामंजस्यपूर्ण ढंग से जब जो वादक होते हैं उसको बजाते हैं तब हमको मधुर संगीत प्राप्त होती है, मधुर संगीत की प्राप्ति होती है। वैसे ही जब इन चारों तत्वों में सामंजस्य होता है, समन्वय होता है, हार्मनी होती है, तभी ये सब मिलकर ही सौंदर्य की सृष्टि करते हैं। कैसे विचार के साथ कैसे भाव हो, मतलब किस विचार के साथ किस प्रकार के भावों की व्यक्ति होगी, उसमें कौन से अलंकार उपयुक्त होंगे, किस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जाएगा, उनका विन्यास कैसे होगा, उनको कैसे सजाना है, उनको कैसे व्यवस्थित क्रम में उपयोग में लेना है, इन बातों का ठीक ठीक आकलन किए बिना रचना में गरिमा नहीं आती। मतलब इन सब का प्रयोग हमको अपनी रचना में सामंजस्यपूर्ण ढंग से करना है। किसी कवि को सामंजस्यपूर्ण ढंग से इन चारों का प्रयोग करना है, तभी कोई रचना उदात्त कही जाएगी, उसमें गरिमा आएगी। किंतु ये सभी तो साधन मात्र हैं, है ना, ये केवल इंस्ट्रूमेंट है, साधन बस है। इनका साध्य या लक्ष्य क्या है, इनका टारगेट क्या है, वह औदात्य है। औदात्य की प्राप्ति इनका लक्ष्य है। अतः इनकी सफलता और महत्ता साध्य औदात्य की उपलब्धि में है। तो ये जो चारों साधन है, इनकी सफलता किसमें है, इनका महत्व किसमें है, यदि हमको औदात्य की प्राप्ति हो जाती है तब। लोंजाइनस का मानना है कि जैसे बांसुरी की मधुर तान श्रोताओं को अपनी ओर खींचती है, वैसे ही सामंजस्यपूर्ण रचना भी पाठकों की आत्मा को छू लेती है। जैसे बांसुरी, कोई बांसुरी बजा रहे हैं तो बांसुरी का स्वर इतना मधुर होता है कि हम तन्मय होकर उसे सुनने लगते हैं। तो वैसे ही जो उत्कृष्ट रचना है उसको जब हम सुनते हैं या पढ़ते हैं तो वह पाठकों की आत्मा को छू लेती है, हमको इतना आकृष्ट करती है कि हम उसके पढ़े बिना और सुने बिना नहीं रह सकते हैं, है ना। जैसे आल्हा गायन है, कोई आल्हा गा रहे हैं कहीं पे बारिश के दिनों में, उत्तर भारत के कुछ राज्यों में, उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह में कहीं कहीं गाए जाते हैं आल्हा गायन, है ना, जगनिक का जो आल्हा खंड है, तो उसमें कितना अच्छा लगता है हमको, उसको हम बैठकर सुनना पसंद करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो वैसा ही है, अपने आप ही जो श्रोता है वह आकृष्ट हो जाता है। औदात्य के बाधक तत्व, और वो कौन सी बातें हैं जो औदात्य की प्राप्ति में बाधा पहुंचाती हैं, जिसके कारण औदात्य प्राप्ति नहीं हो सकती। लोंजाइनस ने यह भी लिखना बहुत ही जरूरी है परीक्षा में। मैं जितनी भी बातें आपको बता रहा हूं परीक्षा में इन सब बातों को आप शामिल करें और निश्चित रूप से बहुत ही अंक लेकर आएंगे। बहुत ही उत्कृष्ट किताबों का अध्ययन करके मैंने यह नोट्स बनाया है आप लोगों के लिए, और निश्चित रूप से इन सभी बातों को आप अपनी परीक्षा में सम्मिलित करें, बहुत ही बेहतरीन और अच्छे अंकों के साथ आप कोई भी परीक्षा उत्तीर्ण कर पाएंगे। और दूसरा, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में जो आने वाले प्रश्न हैं इन्हीं के बीच से आएंगे कि पहले स्वच्छंदतावाद, स्वच्छंदतावादी आलोचक कौन से हैं, रोमांटिक आलोचक, या फिर आपके ये लोंजाइनस की कृति का क्या नाम है, ये सारी चीजें है ना। औदात्य के बाधक तत्व कौन से हैं, कौन कौन शामिल है औदात्य के बाधक तत्व में, उदात्त के पांच स्रोत कौन कौन से हैं, तो इस टाइप के प्रश्न यहीं से उठते हैं, है ना। तो यदि कोई आप यूजीसी नेट या असिस्टेंट प्रोफेसर लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं, कॉलेजेस की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो ये मेरे नोट्स हैं, जो मेरे लेक्चर्स हैं, आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए मेरे लेक्चर्स आप शुरू से अंत तक जरूर देखा करें। बहुत सारी बातें आपको ऐसी पता चलेंगी जो आपके परीक्षा में न केवल लिखने के लिए जरूरी है, बल्कि आप विभिन्न कॉलेजेस में लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर या यूपीएससी या फिर राज्य सेवा परीक्षा या फिर कॉलेजेस की परीक्षा में बहुत ही अंक से अच्छे अंक से उत्तीर्ण होंगे, जो कि मेरा मुख्य उद्देश्य है कि जो भी विद्यार्थी मेरे चैनल तक आता है उसको मैं बिल्कुल भी उत्कृष्ट प्रकार का और बिल्कुल भी सारगर्भित ज्ञान उपलब्ध कराऊं, जो उत्कृष्ट किताबों से जिसका मैंने संकलन किया है और यह बिल्कुल भी प्रामाणिक भी है, ऑथेंटिक नॉलेज है। तो लोंजा औदात्य के बाधक तत्व कौन कौन से हैं यह हम देखते हैं। लोंजाइनस ने उन तत्वों को भी स्पष्ट किया है जो औदात्य की सृष्टि में बाधक होते बाधक हैं, जो जिसके कारण हम उदात्तता प्राप्त नहीं कर सकते, जिसके कारण औदात्य प्राप्त नहीं होता, औदात्य की सृष्टि नहीं हो सकती। वो कौन कौन से तत्व हैं जो रोकते हैं? उनके अनुसार तीन दोष औदात्य के बाधक हैं। परीक्षा में भी यह आ सकता है कि कौन कौन से तीन दोष हैं। एक एक्स्ट्रा, एक दो एक्स्ट्रा दे दिए रहेंगे जो इसका इसमें औदात्य के बाधक तत्व तो नहीं माने जाते। शब्दाडंबर, शब्दों का आडंबर, बॉम्बास्ट बोलते हैं जिसको, बालिशता मतलब बचकानापन, छोटे बच्चों जैसी बातें, और भावाडंबर मतलब बहुत ज्यादा इमोशनल और भावुक जैसे शब्दों का प्रयोग है, उसका भावनाओं के अभिव्यक्ति। शब्दाडंबर क्या होता है? बॉम्बास्ट। चंचल पद गुम्फन पिरोना, चंचल पद गुम्फन मतलब कहीं भी कोई शब्द को उठाकर कहीं पर भी डाल देना, है ना। असंयत वाक विस्तार, जबरदस्ती छोटी छोटी बातों को लंबा चौड़ा फैला देना उसको, छोटी सी बात है हम बहुत कम शब्दों में कर सकते हैं तो लंबा चौड़ा उसका वर्णन कर देना। हीन और क्षुद्र अर्थ वाले शब्दों का प्रयोग औदात्य के बाधक है। मतलब जो ग्रामीण भाषा है जो, या फिर जो समाज में प्रचलित बेकार टाइप की भाषा है, क्षुद्र और हीन अर्थ वाली भाषा है, उनका प्रयोग करना, यह औदात्य के बाधक तत्व है, अतः यह त्याज्य है, इनका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। शब्दाडंबर से तात्पर्य अतिशयोक्तिपूर्ण कथन से भी है, है ना। शब्द अतिशय अतिशयोक्ति भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर भी किसी बात को हमको नहीं करना है। अतिशयोक्ति एक अलंकार भी है। जैसे कि आप पढ़े होंगे, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, है ना, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। मतलब हनुमान जी की पूंछ में आग भी नहीं लग पाई थी कि सारी लंका भी जल गई और सारे निशाचर भी भाग गए। तो यह क्या है, अतिशयोक्तिपूर्ण है, ऐसा प्रयोग हमको नहीं करना है औदात्य के लिए।
बालिशता को अंग्रेजी में बोलते हैं प्यूरिलिटी, बचकानापन। बालिशता का अर्थ बचकानापन है और यह भव्यता का विलोम है। मतलब जिसको हम भव्य कहते हैं ना, भव्य, उसका उल्टा होता है बालिशता, बचकानापन। <clears throat> जब लेखक अप्रौढ़ता के कारण किसी रचना को भड़कदार बना देता है तो उसमें केवल कृत्रिमता हाथ लगती है। अप्रौढ़ता मतलब जिसमें मैच्योरिटी नहीं है, इमैच्योर है, अप्रौढ़ है। प्रौढ़ मतलब होता है मैच्योर, अप्रौढ़ता मतलब होता है इमैच्योर। तो जो कवि अप्रौढ़ होता है, इमैच्योर होता है, वह क्या करता है, अपनी रचना को बहुत भड़कदार भड़कदार बना देता है, भड़कीला बना देता है, कृत्रिम बना देता है, इससे कृत्रिमता हाथ लगती है। स्वाभाविक है, नेचुरल, <clears throat> उसकी रचना स्वाभाविक है, नेचुरल प्रतीत नहीं होती है। जैसे गिद्ध के लिए क्या बोला है, किसी ने बोल दिया गिद्ध को जीवित समाधि कहना बचकानापन है। जीवित समाधि, अब अब गिद्ध क्या करता है, जो मरे हुए जीव जंतुओं को खाता है। अब गिद्ध को कोई बोलेगा कि गिद्ध एक जीवित समाधि है, तो यह बचकानापन है। तो यह लोंजाइनस ने कहा है, यह उन्हीं के शब्द हैं। भावाडंबर, फॉल्स पैशन, मतलब जबरदस्ती बहुत ज्यादा भावुक बना देना, कविता को इमोशनल बना देना, फॉल्स पैशन। भावाडंबर से तात्पर्य जहां भाव की आवश्यकता नहीं है वरन संयम की आवश्यकता है, वहां अमर्यादित होकर भावों की अभिव्यक्ति करना। मतलब कहीं पर जरूरत ही नहीं है कि इतने ज्यादा इसको इमोशनल किया जाए या भावुक किया जाए, वहां पर भी अमर्यादित रूप में भावों को अभिव्यक्त कर देना। इसके अतिरिक्त अत्यधिक संक्षिप्त कथन, मतलब बिल्कुल कम शब्दों में लिख देना कि पाठक या श्रोता को समझ में ही ना आए, संक्षिप्त कथन। अस्पष्ट कथन जिसको कोई समझ ही नहीं सकता। अनुचित विचार, ग्राम्य पदों का प्रयोग, ग्रामीण शब्दों का प्रयोग जिसको पढ़े लिखे लोग समझ नहीं पा रहे कि पता नहीं इस शब्द का अर्थ क्या है। कर्णकटु भाषा, जो पढ़ के हमारे कान में, जिसको पढ़ने से हमको मधुर प्रतीत नहीं होता है, हमको बेकार लगता है कैसी भाषा है ये। विषयानुकूल शब्दों का अभाव आदि दोषों के दोषों से रचना का प्रभाव नष्ट हो जाता है। जो विषय के अनुकूल भाषा का प्रयोग नहीं करना, जैसी जरूरत है वैसी शब्दों, जैसा हमारा विषय है या कंटेंट है उसके हिसाब से भाषा का प्रयोग नहीं करना। अब हम देखते हैं इनका मूल्यांकन। हम समीक्षा करेंगे कि लोंजाइनस का जो उदात्त सिद्धांत है उसका मूल्यांकन करेंगे, उसमें क्या अच्छी बातें हैं, क्या कमी रह गई। तो पाश्चात्य परंपरा में कवि के व्यक्तित्व को महत्व प्रदान करने के कारण लोंजाइनस को प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक माना जाता है। कई परीक्षाओं में यह पूछा भी जाता है। तो पूरे दुनिया के सबसे प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं रोमांटिक क्रिटिक, तो पाश्चात्य का परंपरा में कवि के व्यक्तित्व को, उन्होंने कवि के व्यक्तित्व को सर्वाधिक महत्व प्रदान किया है, इसीलिए लोंजाइनस को प्रथम स्वच्छंदतावादी आलोचक अथवा व्यक्तिवादी आलोचक माना जाता है, रोमांटिक क्रिटिक माना जाता है।
दूसरा, औदात्य सिद्धांत की प्रतिष्ठा भी सर्वप्रथम लोंजाइनस द्वारा हुई। आधुनिक कला समीक्षा में अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत की अपेक्षा औदात्य को ही अधिक महत्व प्राप्त है। तो जो आधुनिक समीक्षा जगत है, चाहे पाश्चात्य काव्यशास्त्र हो, चाहे भारतीय काव्यशास्त्र या समीक्षा या आलोचना हो, उसमें अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत के स्थान पर लोंजाइनस के औदात्य की अवधारणा को, औदात्य सिद्धांत को अधिक महत्व प्रदान किया गया है, किया जाता है। तीसरा, लोंजाइनस महान चिंतक और व्याख्याता थे। उन्होंने औदात्य को एक व्यापक रूप प्रदान किया है। औदात्य के अंतर्गत उन्होंने शामिल किया है कवि का व्यक्तित्व, कवि के विचार, भावनाएं, अलंकार, भाषा, रचना विधान, सब कुछ। तो इन सब के समन्वय पर भी बल दिया है, इनकी हारमोनी पर भी बल दिया है। चौथा, काव्य के उत्कर्ष, उत्कर्ष मतलब ऊपर उठाना है ना, उन्नत करना। काव्य के उत्कर्ष और अपकर्ष, अपकर्ष मतलब पतन या फिर नीचे गिराना। काव्य के उत्कर्ष और अपकर्ष की उन्हें अद्भुत पहचान है और उसे व्यक्त करने वाली समर्थ भाषा की भी उन्हें पहचान है। मतलब वो जानते हैं कि कैसे हम अपनी कविता को ऊपर उठा सकते हैं, कैसे हम कविता को नीचे कर सकते हैं और इसके लिए हम उन्हें समर्थ भाषा कौन सी होगी, इसकी जानकारी उन्हें है। पांचवा, लोंजाइनस ने साहसपूर्वक उच्च स्वर में घोषणा की थी कि आनंद और एकमात्र आनंद ही काव्य का प्रयोजन है जो भारतीय रस सिद्धांत के अनुकूल है। तो उनका कहना है कि काव्य का मुख्य उद्देश्य क्या है, एकमात्र आनंद प्रदान करना है और जो पाठक या श्रोता हैं उनको एक उच्च भावभूमि पर लेकर जाना है। छठवां, लोंजाइनस रुचि संपन्न प्रबुद्ध भावक हैं। भावक किसको बोलते हैं? भाव उत्पन्न करने वाला। ये ऐसे भाव उत्पन्न करते हैं हमारे मन में। वे काव्य के सौंदर्य के आस्वादन स्वयं कर सकते हैं और दूसरों को भी करा सकते हैं। मतलब लोंजाइनस न केवल किसी काव्य से आनंद उठा सकते हैं स्वयं, बल्कि अपनी बल्कि वे उस आनंद की अनुभूति दूसरों को भी करा सकते हैं। सातवां, उन्होंने कवि में विचार और भाव की, मतलब कवि में विचार और भाव का सामंजस्य होना चाहिए, रचना में उदात्त की और पाठक में आनंद की स्थिति को दिखाकर काव्य को व्यापक आयाम दिया है। उन्होंने व्यापक आयाम प्रदान किया है। आठवां, लोंजाइनस प्राचीन होते हुए भी नवीन है। वो पहली या फिर तीसरी शताब्दी के हैं आलोचक, लेकिन अभी भी उनकी प्रासंगिकता बनी हुई है। तो प्राचीन होते हुए भी नवीन है क्योंकि उनकी अभी भी प्रासंगिकता है। वे नवीन ही नहीं, आधुनिक भी हैं, वे मॉडर्न भी हैं। नवा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण से है, ये ये जो प्रश्न परीक्षा में कई बार पूछा जाता है। कुंतक का वक्रोक्तिवाद है ना, भारतीय काव्यशास्त्र या भारतीय काव्यशास्त्र चिंतन में कुंतक का वक्रोक्तिवाद औदात्य सिद्धांत के सर्वाधिक निकट है। यह भी परीक्षा का महत्वपूर्ण प्रश्न है। दसवां, जैसा स्वाभाविक है लोंजाइनस के औदात्य सिद्धांत के कुछ सीमाएं भी हैं, कुछ लिमिटेशंस भी हैं, कुछ कमी भी हैं। उन्होंने औदात्य के मूल अर्थ को भुला दिया है। वास्तव में औदात्य के मूल अर्थ को वो समझ ही नहीं पाए।
इन ऐसा मानना है विचारकों का, विद्वानों का। औदात्य का मूल अर्थ है उच्च विचार या ऐसी भावनाएं जो त्याग और परोपकार की प्रेरक हो। मतलब औदात्य का मूल अर्थ क्या है? उच्च विचार या फिर ऐसी भावनाएं जो त्याग और परोपकार की प्रेरक हो। जैसे भगवान राम के विचार बहुत उच्च हैं और उनकी भावनाएं भी बहुत उच्च हैं कि उनका राज तिलक होने वाला था और वो क्या राज तिलक को छोड़कर जंगल में, राज तिलक को त्याग करके, है ना, सिंहासन को त्याग करके वो जंगल में चले जाते हैं। और परोपकार की भावना भी है, सुग्रीव का उन्होंने परोपकार किया। तो इस प्रकार औदात्य का मूल अर्थ क्या होता है? उच्च विचार, ऐसी भावनाएं जो त्याग और परोपकार की प्रेरक हो। इस दृष्टि से औदात्य एक चारित्रिक या नैतिक तत्व है, उसका कला से सीधा संबंध नहीं है। तो जो उदात्त का जो संबंध है, औदात्य का जो संबंध है, वास्तव में कवि के व्यक्तित्व या चरित्र से। इस प्रकार यह एक नैतिक तत्व है और उसका कला से या फिर काव्य से कोई सीधा संबंध स्थापित नहीं होता है। काव्यगत या कलागत गुण नहीं है वो, वह व्यक्तित्व का गुण है, नैतिक गुण है। तो यह कमी है। दूसरी बात यह है कि भव्य और उदात्त एक ही अर्थ के वाचक हैं, अतः साधारण रूप में भव्य भावावेग की क्या आवश्यकता है। जब भव्य और उदात्त का अर्थ एक ही है, बाद में वो कहते हैं कि यह साध्य भी है और साधन भी है, उनका कहना यह नहीं है। वो इसको सिर्फ यह मानकर चलते हैं कि भव्य भावावेग क्या है, एक साधन है, और भव्य और उदात्त क्या है, दोनों का अर्थ एक ही होता है। मतलब बार बार ये यहाँ पे उनके हिसाब से रिपीटेशन है, इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि भव्य और उदात्त का एक ही अर्थ होता है, अतः साधन के रूप में भव्य भावावेग की आवश्यकता नहीं है। रिपीट किया गया है, रिपीटेशन है, पुनरावृत्ति है। तीसरी बात यह है कि पेरी इप्सुस की भाषा काव्यात्मक और चक्करदार है, जिसमें अभिप्राय छिपसा जाता है, विषयांतर और अनपेक्षित विस्तार में वे प्राय उलझ जाते हैं। मतलब पेरी इप्सुस की जो भाषा क्या है वह बहुत ही आम आदमी के समझ से बाहर है, काव्यात्मक है, चक्करदार है, घुमावदार है, इसको साधारण जो आम जनता है वो समझ नहीं पाती, उसमें अभिप्राय छिप सा जाता है। तो अनपेक्षित विस्तार दे दिया कहीं पर, कहीं पर उन्होंने बहुत ही संक्षेप में वर्णन कर दिया है। चौथी चीज यह है कि अलंकार का संबंध सौंदर्य, माधुर्य और आनंद से, औदात्य से नहीं है, क्योंकि औदात्य चरित्र या व्यक्तित्व गुण होता है, तो अलंकार का संबंध किससे होता है? सौंदर्य से होता है। काव्य में जो सौंदर्य आता है अलंकारों से आता है, उसमें जो माधुर्य आता है, जो आनंद आता है, तो अलंकार का संबंध किससे? कला या शैली से, कलागत विशेषता है। और औदात्य क्या होता है? औदात्य चारित्रिक गुण है, नैतिक गुण है। तो यह ये इसमें कमी है, लेकिन इन सब कमी के बावजूद भी कितनी महानता है देखिए। उपसंहार, उपर्युक्त कतिपय कमियों के बावजूद कुछ कमियां जरूर हैं ऊपर में जो हमने बताई हैं। लोंजाइनस का ग्रंथ पेरीइप्सुस यूनानी आलोचना का एकमात्र सर्वोत्कृष्ट ग्रंथ है। मतलब जो बेहतरीन जो आलोचना का जो ग्रंथ है पेरीइप्सुस है यूनानी आलोचना में। औदात्य सिद्धांत उनकी मौलिक देन है, जिसने आगे चलकर ड्राइडन, एडिसन, पोप, वर्ड्सवर्थ आदि को प्रभावित किया है। ये जो पाश्चात्य आलो, आलोचक हैं Dryden, Addison, Pope, William Wordsworth, ये इनसे प्रभावित हैं और इसी से वहां रोमांटिसिज्म का जन्म भी हुआ। यह भी मानना पड़ेगा कि उदात्त का विश्लेषण और समग्र विवेचन जितना लोंजाइनस के ग्रंथ में उतना भारतीय काव्यशास्त्र में नहीं है। जो उदात्त तत्व है, जो सबलाइम है, इसका वर्णन और व्याख्या उन्होंने जितना अच्छा लोंजाइनस ने किया है उतना हमारे भारतीय काव्यशास्त्र में भी नहीं किया गया है। उनके विचार अत्यंत मौलिक हैं, सार्वभौम और चिरंतर हैं। तो उनके जो उदात्त की अवधारणा है वह मौलिक है और सार्वभौम है। सार्वभौम मतलब होता है यूनिवर्सल, पूरे विश्व में ये प्रासंगिक है और चिरंतर है। चिरंतर है मतलब अमर है। जितना ये पहली या तीसरी शताब्दी में लोकप्रिय थे, महत्वपूर्ण थे, उतना हमारे लिए आज भी महत्वपूर्ण है और यूनिवर्सल है, वैश्विक है, सभी राष्ट्रों में इसको बराबर सम्मान प्राप्त है। उनका मत है कि प्रतिभा का स्पर्श असंख्य दोषों को दूर कर सकती है, अतः प्रतिभा भी वरेण्य और पूजनीय है। लोंजाइनस का यह मानना है कि व्यक्ति की जो प्रतिभा होता है, कवि की जो प्रतिभा होती है, वह वास्तव में बहुत ही पूजनीय है। यदि कवि बहुत ही ज्यादा प्रतिभाशाली है तो उसमें बाकी जो उसमें जो दोष हैं वे स्वाभाविक रूप से दूर हो जाते हैं और स्वाभाविक रूप से वह बहुत ही अच्छी रचना कर सकता है। अलंकार के साथ औदात्य का संबंध स्थापित करके, अलंकार तो शैली या कला का गुण है, उसको उन्होंने औदात्य मतलब कवि के व्यक्तित्व के साथ संबंध स्थापित कर उन्होंने काव्य में औदात्य और सौंदर्य का समर्थन किया है। मतलब कविता में कवि के व्यक्तित्व का और अलंकार का या सौंदर्य का उन्होंने सामंजस्य स्थापित किया है। जिस काव्य में ये दोनों गुण होंगे वह महान काव्य की संज्ञा के अवश्य प्राप्त करेगा। मतलब जिस कविता में अलंकारों का भी समुचित प्रयोग किया जाएगा और कवि का व्यक्तित्व भी महान होगा तो निश्चित रूप से वह कविता महान काव्य की संज्ञा अवश्य प्राप्त करेगा। इस प्रकार हमने लोंजाइनस के उदात्त सिद्धांत का विस्तार से विवेचन किया, अध्ययन किया। परीक्षा में आपको इन सभी बातों को शामिल करना है और यदि मुझे आपको मेरा यह एपिसोड अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं। साथ ही मुझे बताएं कि आप किस नए टॉपिक पर मेरा वीडियो चाहते हैं। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं कि मेरा यह प्रयास आप लोगों को कैसा लग रहा है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।